दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लेबर कार्ड यानी कि श्रमिक कार्ड के बारे में। अगर आपका भी लेबर कार्ड या श्रमिक कार्ड बना हुआ है तो आपको पता ही होगा, जब तक लेबर कार्ड रिन्यूअल नहीं होता है तब तक आपको किसी भी योजना का लाभ नहीं दिया जाता है। तो ऐसे में अगर आपका भी लेबर कार्ड रिन्यूअल नहीं है तो अब आप लोग ऑनलाइन घर बैठे ही अपने लेबर कार्ड को रिन्यूअल कर सकते हैं। पहले आप लोगों को अपने लेबर कार्ड को रिन्यूअल करवाने के लिए या तो लेबर ऑफिस में जाना पड़ता था या फिर आप लोग जन सेवा केंद्र पर जाना पड़ता था। सो, आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कि आप किस तरह से अपने लेबर कार्ड को ऑनलाइन ही खुद से रिन्यूअल कर सकते हैं और खुद से ही अपने लेबर कार्ड की जो रिन्यूअल की फ़ीस है उसका भी पेमेंट ऑनलाइन कर सकते हैं। आप जितने भी ईयर का रिन्यूअल कराएंगे आपको उसी हिसाब से पेमेंट कर देनी है और इसके बाद आपको गवर्नमेंट की तरफ से लेबर कार्ड के तहत जितनी भी योजनाएं चलती हैं अगर आप उसमें अप्लाई करेंगे तो आपको उन योजनाओं का लाभ आसानी से मिल जाएगा। सो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें जिससे कि आने वाली और भी वीडियोस की भी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा, जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप इस वाली वेबसाइट पर आ जाएंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, श्रमिक कार्ड रिन्यूअल करें ऑनलाइन घर बैठे, तो आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे इसके बाद यहाँ पर श्रमिक कार्ड को ऑनलाइन ही रिन्यूअल करने का कंप्लीट प्रोसेस आपके सामने यहाँ पर आ जाएगा। आप चाहें तो इस आर्टिकल को अच्छे से रीड कर सकते हैं। और इसके बाद आपको कुछ नीचे की साइड में आ जाना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, website link क्लिक here, तो आपको क्लिक here वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे इसके बाद आप लोग उत्तर प्रदेश के लेबर कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। अगर आप लोग उत्तर प्रदेश के अलावा और किसी राज्य से बिलोंग करते हैं तो आपको अपने राज्य का नाम कमेंट बॉक्स में लिख देना है, जिससे कि दोस्तों मैं आपके राज्य पर भी कंप्लीट वीडियो बना सकूं। अगर आप लोग ये सारा कुछ प्रोसेस अपने मोबाइल से कर रहे हैं तो अपने मोबाइल को आपको डेस्कटॉप साइट में ओपन कर लेना है, जिससे कि आप लोग अच्छे से इस प्रोसेस को कर पाएंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको कुछ नीचे की साइड में आ जाना है। यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे, जैसा कि आप देख सकते हो। इसके बाद यहाँ पर अगर आपको अपने लेबर कार्ड को रिन्यूअल करना है तो यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, पंजीकरण नवीनीकरण, और इसके जस्ट नीचे ही आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा आवेदन करें। तो आवेदन करें वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। अब आपके लेबर कार्ड की जो भी पंजीयन संख्या है उस पंजीयन संख्या को आपको इस वाले बॉक्स में फिल कर देना है। अगर आपको नहीं पता है कि आप अपने लेबर कार्ड की पंजीयन संख्या किस तरह से निकाल सकते हैं तो इसके लिए आपको श्रमिक वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, श्रमिकों की सूची जनपद बार ब्लॉक बार, तो इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने ज़िला का नाम सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आप नगर में रहते हैं या फिर विकास खंड में, वो आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको अपने कार्य की प्रकृति सिलेक्ट कर लेनी है। आपने जो भी लेबर कार्ड बनाया है उसमें आपने क्या काम डाला है। इसके बाद आपको कैप्चा कोड फिल करना है और सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे इसके बाद सभी लेबर कार्ड की सूची आपके सामने यहाँ पर आ जाएगी और उसमें से आपको अपने रजिस्ट्रेशन नंबर को कॉपी कर लेना है। जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर आपने कॉपी किया है उसे यहाँ पर आपको फिल कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है, इस कैप्चा को आपको फिल कर देना है और इसके बाद आपको सर्च वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही सर्च करेंगे इसके बाद आपके लेबर कार्ड की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आ जाएगी, जैसे कि श्रमिक का नाम, जनपद का नाम और इसी के साथ आपको यहाँ पर यह भी देखने को मिल जाएगा कि आपका जो लेबर कार्ड है वो अभी कितने सालों तक रिन्यूअल है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे कि इनका लेबर कार्ड है वो 2017 तक रिन्यूअल था और इन्होंने 2016 में रिन्यूअल करवाया था। तो इनके लेबर कार्ड को रिन्यूअल हमें करना है, तो इसके लिए करना क्या है, कुछ ऊपर की साइड में आपको आ जाना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, नवीनीकरण करें। तो इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे इसके बाद आपको यहाँ पर कुछ नीचे की साइड में आ जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हो जो भी श्रमिक का मोबाइल नंबर है वो उसके लास्ट के आपको फोर डिजिट यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। साथ ही आपने जब भी लेबर कार्ड बनवाया था उस समय जो भी बैंक अकाउंट ऐड किया था वो बैंक अकाउंट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको आईएफएससी कोड देखने को मिल जाएगा, बैंक का नाम और ब्रांच का नाम देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आप कितने सालों के लिए अपने लेबर कार्ड को रिन्यूअल करवाना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको क्लिक करके मैक्सिमम आप ज़्यादा से ज़्यादा तीन सालों के लिए रिन्यूअल करवा सकते हैं और कम से कम एक वर्ष के लिए। तो आप जितने भी सालों के लिए रिन्यूअल करवाना चाहते हैं आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है और इसके बाद आपको नवीनीकरण जमा करें वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे पेमेंट पेज पर, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो। तो मैंने अभी एक साल के लिए रिन्यूअल करने के लिए सिलेक्ट किया था, तो एक साल का यहाँ पर देखिए एक सौ पचास रुपया आ रहा है। पहले दोस्तों क्या होता था, अगर आप लोग एक साल के लिए रिन्यूअल करवाते थे तो मात्र आपसे चालीस रुपये की फ़ीस कटती थी, लेकिन अब यहाँ पर वही चालीस रुपये बढ़ा करके एक साल की फ़ीस जो है वो डेढ़ सौ रुपये कर दी गई है। इसके बाद यहाँ पर आपको पेमेंट करने के काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे कि आप क्रेडिट कार्ड के माध्यम से कर सकते हैं, debit card, other debit card, internet banking, wallet और क्यूआर कोड, यूपीआई, यानी कि सभी आपको पेमेंट करने के ऑप्शंस मिल जाते हैं। आप जिस भी तरह से पेमेंट करना चाहते हैं आपको उस ऑप्शन को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप लोग अपने डेबिट कार्ड के माध्यम से यहाँ पर पेमेंट करेंगे तो आपको सबसे पहले अपना कार्ड नंबर फिल करना है। इसके बाद expiry date, CVV number, card holder name और मेक पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके बैंक अकाउंट में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा और ओटीपी फिल करने के बाद जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो आपके बैंक अकाउंट से यहाँ पर डेढ़ सौ रुपये का पेमेंट हो जाएगा और आपका जो लेबर कार्ड है वो एक साल के लिए रिन्यूअल कर दिया जाएगा। इसी तरह से आप अगर दो साल के लिए या फिर मैक्सिमम तीन साल के लिए रिन्यूअल करते हैं तो उसी तरह से यहाँ पर जो भी पेमेंट है वो बढ़ाकर आ जाएगी और उसी तरह से आपको यहाँ पर पेमेंट कर देनी है। पेमेंट करने के बाद आपका लेबर कार्ड रिन्यूअल हो जाएगा और आपको कहीं पर भी जाना नहीं पड़ेगा। अगर आपको इस प्रोसेस में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप comment करके पूछ सकते हैं या फिर आप लोग अगर खुद से नहीं कर सकते हैं तो आप अपने नज़दीकी जनसेवा केंद्र पर जा सकते हैं, वह लोग आपके लेबर कार्ड को आसानी से रिन्यूअल कर देंगे। सो फिलहाल दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही और मिलते हैं दोस्तों फिर से किसी एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।